हलो, I am Sakshi Tiwari, जो कि मैं आपको अभी पढ़ा रही हूँ, कुछ को chapters के basics पढ़ा रही हूँ previous chapter में मैंने speed time and distance कबर किया, कल का जो chapter रहेगा, उसमें मैंने कुछ number series लिये, RBI के लिए जिसमें मैंने wrong number series लिया था, आज मैं जो topic पढ़ाने वाली हूँ, वो है profit loss यहाँ पर मैं profit loss के basic concept एकदम आपको पढ़ाने वाली हूँ, basic से की profit loss, profit क्या होता है, loss क्या होता है, discount क्या होता है, mark price, cost price, everything यह जो especially series है ना मेरी, यह उन बच्चों के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छी रहेगी, जो अभी start कर रहे हैं, क्योंकि मैं एकदम basic से पढ़ाने वाली हूँ, और उसमें, जो भी topic मैं पढ़ा रही हूँ, साथ में ही मैं कुछ question practice कराती हूँ, जो pre-level के questions है first हम चलते हैं, what is cost price, जब हम आते हैं कि cost price हमारी क्या होती है, तो किसी भी article को manufacture करने में, जो भी खर्चा आता है, या जितना भी पैसा हमारा पूरा लगा है, वो cost price होती है, means, जो हमारा raw material है, उससे लेके, जो हमने दिया है, मतलब क्या वो लेवर cost labor cost जो हमारी रही है, ये सब include करके, किसी product को manufacture करने में, जो भी खर्चा आया है, वो जो price होती है, वो हमारी होती है, cost price ओके, फिर हम बात करते हैं, MRP, अब MRP जो है, ये एकदम last वाली price होती है, जो product पर rate होती है, MRP कहां पर होता है, जैसे कई बार हमने देखा है, कि जो हमारे product है, उसके ऊपर एक price लखी रहती है, MRP क्या होता है, हमारा market price, market price, अब इसमें क्या होगा, market price में, MRP में सब कुछ included होता है, all the tax, इनका सारा जो भी है profit, ये सब कुछ included होता है, What is loss? जब भी हमारा selling price, price less हो जाता है, cost price से, उस time पर हमको क्या होता है, loss हो जाता है, अब कैसे हुआ कि जैसे हमारा किसी भी product को manufacture करने का जो cost आया, वो आया हमारा 30 रुपे, लेकिन कुछ reasons के कारण, या recession, या कोई भी reason के कारण, हमने उस product को 20 रुपे में बेचा, तो यहाँ पर हमारी selling price जो क्या है, वो कम हो गई, market cost price से जादा हो गई, तो loss जो हमको हुआ, वो दस रुपे का loss हुआ, तो यह हमारा होता है loss, ऐसे ही same है, profit क्या होता है, profit is, when selling price greater than cost price, यदि हमारी selling price cost price से जादा होती है, तो हमको हमेशा profit होता है, अब यहाँ पर मैं ऐसे बहुत चोटे चोटे आर्टिकल ले रही हूं कि 100 रुपे का किसी भी आर्टिकल को बनाने में लग रहा है, पूरा manufacturing cost, और जो last में retailer है, जब यह चीज customer पर पहुँच रही है, customer के पास पहुच रही है, तब उसको, यह 120 में मिल रही है, इस सब के बीच में जो 20 रुपे का margin है यह सब का profit है, मिल जो manufacturing industry है, उसका, जो wholesale market का dealer है, उसका फिर जो retailer है, उसका भी, यह सारे profit इसमें add हो जाते हैं, तो यह हमारा 120 हो जाएगा, वह हमारा selling price हो जाएगा, तो अब आपको समझ में आए कि profit क्या होता है, loss क्या होता है, mark price क्या होता है, cost price क्या होता है, ओके, और selling price क्या होता है, कभी-कभी equal भी हो सकते हैं, जैसे हमने लिया कि हमको कोई भी जो product है, वो market price पर ही मिला, कोई भी इसमें discount नहीं मिला, कुछ भी नहीं मिला, तो उस case में selling price और market price सेम हो जाएंगे, अब हम discuss करते हैं, जो भी formula related है, हमारे जो basic formulas यूज होगे इसमें, तो हमने एक चीज तो निका लिया कि ऐसे होता है, लेकिन यदि हमको profit percent निकाल आ हूँ, तो definitely जैब हम percent निकालते हैं, तो ये 100 से multiply हो जाता है, जब भी हम percent निकाल रहे हैं, और जो हमारे profit और loss होते हैं, वह मेरा cost price के basis पर निकाले जाते हैं, वह cost price के basis पर निकाले जाते हैं, तो यह हमारा profit percent का formula हो जग तो इसमें क्या होगा हमारी जो cost price है वो ज्यादा होगी, selling price हमारी कम होगी, minus ये भी हम cost price पर ही निकालते हैं, into 100, ये हमारा क्या होगा, lost percent होगया, mark price, cost price, अब हमारी जो MRP होती है, वो क्या होती है, जो भी हमारा CP है, उसके उपर जितना भी profit ये लोग बनाना चाहते हैं, markup price मतलब जितना भी इनने लिया है, वो actually price हमको नहीं पता होती है, वो product to product differ करेगी, तो इसलिए मैंने direct लिख दिया है इधर पर markup, okay, markup is calculated on the basis of CP and discount is calculated on market price, हाँ ये बहुत ही important है, कि जब भी हम discount की बात करेंगे, discount जो है, वो हमेशा हमारा उस पर आएगा, MRP पर होगा, ये ध्यान रखना है, ये कुछ basic concepts है, अब इसके बाद हम चलते हैं, बहुती छोटे-छोटे questions मैं अभी लेने वाली हूँ इसमें, उसके बाद मैं दीरे-दीरे अपना level बढ़ाऊंगी, ताकि मैं ये चाह रही आप सब पहले आपके basic clear हो, क्योंकि जो short tricks और ये सब होती है, ये तभी काम में आती है, जब आपका उस particular topic का basic clear हो, ये मेरे खुद का अपना experience है, जब मैंने इतने सारे exams दिया है, pre-DI, means दिया है, उन सब में मैंने देखा है, और especially जो miscellaneous questions आते हैं, SBI में और clerical में, RRB में इन सब में जो भी pre-level questions आते हैं, बहुत easy आते हैं, कभी-कभी DI से ज़्यादा easy होता है, miscellaneous questions को solve करना, जितनी देर में आप 5 questions एक DI के करते हो ना, यदि आपने सारे topics बहुत अच्छे से पढ़े हैं, तो आप 6-7 questions miscellaneous से कर सकते हो, और मैंने ये खुद ने किया है, क्योंकि DI कहीं बार ऐसा होता है कि वो complicated हो जाती है, कहीं ना कहीं हम first जाते हैं, तो calculations गलत हो जाती हैं, इसलिए miscellaneous पर हमेशा ध्याहन देना है, अब हम अपने first question की तरफ चलते हैं, अब हम जब देखते हैं, कि हमारा जो loss percent का formula है, वो हता है, cp-sp upon cp into 100, अब हमने देखा कि हमको loss percent या क्या दिया है, 20, sp क्या दिया है, 2720, 2720, cp-cp into 100, ऐसे दिया हुआ है, इसको हम calculate करते हैं, तो यह 5 times जाता है, so cp equal to 5 cp minus 2720 into 5, अब मैं यहाँ पर देखूंगी कि जो हमारा है, तो 2720 into 5 equal to 4 cp हो जाएगा, एक cp यहाँ से minus हो जाएगा, जब हम यहाँ करेंगे, इसको next वाले step में 2720 into 5 equal to 4 into cp, this 680 times 6 into 5, so it will be 00, 3400, जो हमारा cp आएगा, वो 3400 आएगा, यह हमारा basic formula है, अब इससे ना करके, मैं यहाँ पर एक और आपको एक shortcut trick बना बताने वाली हूँ, 2720 जो हमारा है, जब यह बेचा है, तो 20% loss होया, that means this is 80%, now we have to calculate 8%, so, 83024, 84032, यहाँ से हमारा direct 3400 आगया, यह सब लगाने के पहले, हमारे basics बहुत क्लियर होने चाहिए, इसलिए मैं आपको shortcut trick भी बतारी हूँ, इससे कुछ seconds ही लगी हमको यह solve करने में, और इसमें calculation कितनी सारी करनी पड़ी, इसलिए ऐसे करना बहुत बहतर रहेगा आपको exam type पर, अब हम next question के चलते हैं, CP of article is 5-6 of SP, what is percentage of profit and loss, यदि हम ऐसे लिख सकते हैं, कि CP equal to 5 by 6 of SP, ओके, यह हमने लिख लिया, अब इसमें पूछ रहा है, कि जो हमारा profit percent है, मतलब profit या loss क्या हुआ, तो इसको यदि हम देखते हैं, CP upon SP equal to 5 is to 6, suppose इसको हम ले लेते हैं, कि CP हमारा 5 है, और SP जो हमारा है, वो 6 है, तो जो difference हमारे पास आया profit, वो आया 1 का, so 1 upon 5 into 100, तो इसमें क्या हुआ, 20% का profit हुआ हमको, हमने direct लगाया यही है, SP minus CP upon CP into 100, लेकिन मैं बस क्या कर रही हूँ, calculation को fast बनाने के लिए इन तरीकों से कर रही हूँ, और मैं जो भी calculation करूँगी profit and loss में, सारी percentage based करूँगी, तो आपको ये चीज़ समझ में आनी चाहिए, कि ये कितना easy resolve हो सकता, हर जगे formula लगाने की जड़रत नहीं है, बस ये basic class है, इसलिए मैं आपको सारे formulas यहां पढ़ा रही हूँ, next class मैं कभी भी formula नहीं पढ़ाने वाली, next question पर चलते हैं, on selling on article at 576, trader loss is 4%, तो क्या हुआ, जब 576 पर उसने SP दिया, तो उसको 4% का loss हुआ है, 4% का loss हुआ, that means the price, this is 576, is 96%, this is 96%, okay, so, अब हमको क्या है, 100% निकालना है, इसको हम cancel कैसे कर सकते हैं, 75, 12 होचा है, यह 3 से cancel होगा, 3 वन जा, या फिर हम एक चीज और कर सकते, इतना calculate नहीं करके, यह चीज हम देखेंगे, कि जो 96 into 5 यादी हम करते हैं, 480 आ रहा है, और इसमें 96 कर देते हैं, 576 आ गया, ऐसे calculation करना चाहिए, तो यह 6 time cancel हो रहा है, that means, जो हमारा CP है, वो हमारा कितना है, 600 है, इसको हम basic formula से यादी करते हैं, कि trader loss is 4%, तो 4% हम loss रखेंगे, SP हमारा कितना है, CP कितना है, CP, minus SP हमारा कितना है, 576 SP, again CP, इसको 100 से multiply करना पड़ेगा, so this is 25 times, oh sorry, हाँ 25 times, so CP equal to, 25 CP minus 576 into 25 CP, इतिनी सारी calculation नहीं करनी है हमको exam में, क्यूंकि time की बहुत कमी होती है, bank exam में, तो ऐसे करना सीखना है, मैं आपको सारे basics भी बता रही हूँ, सारे easy tricks भी बता रही हूँ साथ में, हम अपने fourth question पर चलते हैं, Amand sells a bicycle at gain of 10%, Amand ने एक bicycle को sell किया at the gain of 10%, suppose CP उसका hundred था, उसका gain उसने कितने पर लिया, 110 पर सेल किया, if he had bought at 10% less, अभी कितना था CP, इसका 10% loss 90 रुपी में बेचा इसने, okay and sold it at it for 132 less, he would have still gained, और क्या किया, sold अभी इसने जो भी sold किया था, यह मैंने hundred ले लिया है, लेकिन यहाँ पर already 132 less दिया है, that means हमको यहाँ पर कोई और value लेनी चाहिए, तो अब हम क्या कर लेते हैं, इसको thousand ले लेते हैं, और यह ऐसे हो जाएगा, so this will be 900 CP, अब क्या किया, if he would have sold 132 less, अब उसने यदि 132 less पर बेचा है, 968 का बेचा है, he would have still gained 10%, तो 968 में भी उसको 10% gain मिला हुआ है, means 968 is equal to 100, यह ऐसा आएगा, अगेन, 880 हमारा CP आजाएगा, यह ऐसे CP आजाएगा, तो हम को जो भी question solve करने हैं, profit and loss के, वो करने है percentage को लेके, कि यह इतना percent है, यह इतना percent है, कोई मतलब नहीं है, यह सारी values लेने की, इसको एक और तरीका होता है, CP equal to X, SP equal to 1.1, ऐसे लेके भी कर सकते हैं, यह भी बहुत easy method होती है, लेकिन अभी starting के purpose से, मैं यह नहीं बताऊँगी, यह best method है, जो आपको मैं बता रही हूँ, हम next पर चलते हैं, SP of an article is 32, तो SP direct दिया हुआ है, कि SP of an article is 3200, and profit percent is 40%, जो profit percent है, वो 40% है, then cost price, अब यदि हम formula पर जाते हैं, तो formula क्या होता है, profit percent equal to, SP minus CP upon CP into 100, यह 40 दिया हुआ है, 100 को हम यहां transfer कर देते हैं, SP हमारे कितना है, 3200, minus CP upon CP, 2, 5, यह हो गया, 2 CP equal to 3200, into 5, minus 5 CP, यह हमारा इधर जाएगा, तो 7 CP से हम ऐसे करेंगे, इतना सब करने से अच्छा है, basically, यह जो 32% दिया है ना हमको, 3200 दिया है, इस पर 40% already profit percent है, तो CP कैसे निकालेंगे, 3200 equal to 140 upon 100, 3200, okay, upon 14, so, 14, 2 जा 28 होता है, 4, 14, 2 जा, again 28, 12, 14, hello, तो जब हम देखेंगे, कि यह 32, अब 120 आया, तो 14, 8, 1, 1, मतब 112 होता है हमारा, okay, again, यह भी आ जाएगा, उसके बाद, ऐसे जब हम cancel करते हैं, तो इन सारी चीचों में, क्या हमको बहुत time लगता है, तो इन सब को करने से अच्छा है, कि हम direct-direct करते जाए, उसके बाद हम फिर से 5 से divide करेंगे, क्यूंकि हमारा 14,5 जा, कितना होता, 70 होता, और यहां पर already 8 है, तो यह भी आ जाएगा, अब कितना, यह सारे बच रहे हैं, फिर से पहले, तो जो CP हमारा आएगा, वो आ जाएगा, 2285.7 हमारा CP रहेगा, यह हमने आज की class में सारे question लिए, thank you,